अमरीकी कृषि विभाग यानी यूएसडीए ने 2023 से 24 सीजन के दौरान अर्जेंटीना में चार सौ पचानवे लाख टन सोयाबीन के उत्पादन का अनुमान लगाया है, जो 2022 से 23 सीजन के अनुमानित उत्पादन 205 लाख टन से करीब ढाई गुना ज्यादा है। दिलचस्प तथ्य यह है कि यूएसडीए ने आधिकारिक तौर पर अर्जेंटीना में सोयाबीन का उत्पादन 250 लाख टन से दोगुना बढ़कर 500 लाख टन पर पहुंचने की संभावना व्यक्त की है। यूएसडीए पोस्ट के आंकड़ों के अनुसार अर्जेंटीना में 2023 से 24 सीजन के दौरान सोयाबीन का बिजाई क्षेत्र बढ़कर एक सौ बहत्तर लाख हेक्टेयर पर पहुंच गया और फसल की कटाई भी इतने ही क्षेत्रफल में होगी। इसका मतलब यह हुआ कि इस बार देश में सोयाबीन की फसल को कहीं भी इतना ज्यादा नुकसान नहीं होगा जहां किसानों को फसल की कटाई छोड़नी पड़े। पोस्ट की रिपोर्ट में कहा गया है कि चालू सीजन के आरंभ में अर्जेंटीना में चवालीस दशमलव शून्य छह लाख टन का पुराना स्टॉक रहेगा और चार सौ पचानवे लाख टन के उत्पादन तथा 40 लाख टन के संभावित आयात के साथ सोयाबीन व कुल उपलब्धता पाँच सौ उनासी दशमलव शून्य छह लाख टन पर पहुंचेगी। इसमें से 60 लाख टन सोयाबीन का निर्यात होगा और चार सौ तिरपन लाख टन का घरेलू उपयोग किया जाएगा। घरेलू उपयोग के तहत 390 लाख टन सोयाबीन की क्रशिंग प्रोसेसिंग होगी और तिरसठ लाख टन की खपत अन्य उद्देश्यों में होगी। इस तरह 2023 से 24 सीजन के अंत में अर्जेंटीना में छियासठ दशमलव शून्य छह लाख टन सोयाबीन का अधिशेष स्टॉक बच जाएगा। यूएसडीए पोस्ट ने चालू सीजन के दौरान अर्जेंटीना में सोयाबीन की औसत उत्पादकता दर करीब दो दशमलव आठ आठ टन प्रति हेक्टेयर रहने का अनुमान लगाया है। Bureau report, Market Times TV.